जय श्री राम प्यारे मित्रों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने चैनल श्री गुरू चरण पर दोस्तों, आज के राशी फल कारिकरम में आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ, आज 6 अगस्त 2021 दिन शुक्रवार है यह दयनिक राशी फल चंद घ्रह की गर्ना पर आधारित है राशी फल निकालते समय पंचांग की गर्ना और सटी खगोली विशलेशन किया जाता है, हमारे इस दयनिक राशी फल में सभी बारा राश्यों का भविश फल बताया जाता है इस राशी फल की कारकरम को देखकर आप अपनी दैनिक योजनाओं को सफल बनाने में कामयाब रहेंगे इस राशी फल में आपके लिए नौकरी, व्यापार, लेन देन, परिवार और मित्रों के साथ संबंध, सेहत और दिन भर में होने वाली शुब अशुब घटनाओं का भविशिफल होता है यदि आप अपनी कुंदली का फ्री में विशलेशन करवा कर अपनी समस्या का समधान पाना चाहते हैं तो आप अपना जन्म डीटेल कॉमेंट बॉक्स में अवेश्य लिखें और अपनी समस्या का समधान पाएं आज का सूविचार दुनिया की लगभग हर चीज सिर्फ ठोकर लगने से ही तूट जाती है सिर्फ एक कामयाबी ही है जो ठोकर खाने के बाद ही मिलती है जी हाँ दोस्तों इनी विचारों के साथ सबसे पहले मेरी तरफ से जनका आज बर्थडे या एनिवर्सरी है उन सभी को बहुत बहुत शुबकामना आए और बढ़ाई तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं आज के पंचांग की विक्रमी समवत दो हजार अटहत्तर मास श्रवण पक्ष क्रिश्न पक्ष तिधी त्रयोदशी वार शुक्रवार नक्षत्र आद्रा योग वज्र राहुकाल दस बचके 46 एम से 12 बच के 27 पीम तक इस काल में कोई भी शुबकार नहीं किया जाता है अब जीत मुरत 12 पीम से 12 चौवन पीम तक है दिशाशूल पश्चिम यदि आप किसी कारणवश इस दिशा में आतरा कर रहे हैं तो जो या राई खाकर घर से बाहर जाएं लाभकारी होगा तो चलिए दोस्तो आज का राशिफल जान लेते हैं उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि आप अपने इश्ट देव या इश्ट देवी का नाम कॉमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें तो चलिए दोस्तो अब जान लेते हैं आज का राशिफल लगाए रखते हैं उन्हें पहचानने की कोशिश करें आपसे जल्दी फैसले लेना समय की मांग रहेगी किसी भी फैसले को अंतिम रूप देने से पहले अच्छी तरह सोच लें और फैसले लेने तक कोई भी अन्य काम ना करें शुब अंक तीन शुब रंग के सरिया और पीला उपाए सद चरित्र का पालन करने से सूर्य प्रसंद होता है वह फैमली लाइफ में खुशियां भड़ती हैं ब्रिशब राशी आज आप जो भी करेंगे उसमें एक नई उर्जा और नया लक्ष दिखाई देगा आपकी बाचीत का इस्तर अविश्वासनी रूप से बहतर हो गया है और आप ऐसे किसी व्यक्ती से भी मिल सकते हैं जो आपकी जिंदगी को विती या अध्यात्मिक रूप से काफी प्रभावित करेगा आप खुद को ज्यादा अच्छे से समझ पाएंगे और इससे आपको जीवन की दिशा तै करने में मदद मिलेगी आपको इस अवसर का लाब उठा कर अपनी वर्तमान समस्याओं को खतम करने के लिए सोचना चाहिए शुब अंक तीन शुब रंके सरिया और पीला उपाएं सरसों के तेल का प्रयोग शरीर पर मालिश या सर पर लगाना प्रेमी वा प्रेमिका से मिलने से पूर्व करने से प्रेम संबंध अच्छे रहेंगे मिथुन राशी आज आप बहुत सुजनात्मक अनभव करेंगे खुबसूरती की प्रशंसा के साथ साथ खुद भी कुछ खुबसूरत चीज बनाना चाहेंगे दिन कलाकारों के लिए विशेश अच्छा है हाला कि आज शुरू किये हुए कारियों को आज ही पूरा कर लेंगे क्योंकि अचानक आप विकरशित सा अनभव करने लगेंगे यह भावना काफी सामान है लेकिन आप इसके कारण बिना बात निराश सा अनभव करेंगे शुब अंक एक, शुब रंग नारंगी और सुनहरा उपाए नौकरिवा बिजनेस में लाभेतू अपने जूते के तलों में तामबे की साथ साथ कील लगवाएं करकराशी अगर कुछ लोग आपको नहीं समझ पा रहे हैं तो उन्हें अपना हर एक काम समझाने में अपना समय और उर्जा बरबाद ना करें वे कभी नहीं मानेंगे आप काफी व्यस्त रहेंगे लेकिन आपको आने वाली जरूरतों के कारण पहले वाली योजनाओं में भी कुछ बदलाव करने पड़ सकते हैं इस्तिथी के मांग के अनुसार कारे करें शुब अंक चार शुबरंग भूरा और सलेटी उपाए अपने इश्ट देव की ताबे की मूर्ती को घर में स्थापित कर उनकी रोजाना पूजा करने से प्रेम संबंधों में सुधार होगा आज आप किसी असंभाव साजेदारी की ओर कदम बढ़ा सकते हैं इससे आपको रोमांस रोमांच और साहसी होने की अनुभूती तो होगी परन्तु यह देखना होगा कि यह साजेदारी कितनी सफल होगी किसी अप्रत्याशित श्रोद से समर्थन सहायता प्राप्थ हो सकती है हाला कि यह अबसर बहुत कम समय तक ही मिलेगा इसलिए आपको जल्दी ही फैसला लेना होगा शुब अंक तीन शुब रंके सरिया और पीला उपाए नौकरिवा बिजनेस में लाभेतू अपने जूते के तलों में तांबे की साथ साथ कील लगवाए कन्याराशी आज आपके सब कामों और विचारों में एकागरता और शान्ती रहेगी आप किसी विवाद से प्रभावित नहीं होंगे कि दरासल कारिस्तल पर भी ऐसी स्तिथी बन सकती है कि आपको शान्ती दूत बनना पड़े घर के सुधार का कोई कारिकरम बना सकते हैं या अपने घर की समस्याओं को सुलजाने या संबंधों को बहतर बनाने के लिए काम कर सकते हैं शुब अंक एक शुब रंग नारंगी और सुनहरा उपाए नौकरिवा बिजनेस में लाब पाने के लिए तेज फल की दातून करें तुलाराशी आज फैसला लेने का दिन है आप पिछले सप्था से कई चीज़ों के बारे में चिंता कर रहे हैं आज कोई ऐसा फैसला लेना पड़ सकता है जो शुरू में काफी कठोर लगे लेकिन आपको इस बारे में अपने दिल की सुननी चाहिए यह सोचना है कि अब मुझे क्या करना चाहिए यह नहीं कि मुझे क्या करना होगा अपने दिल की बात सुने इससे आपको लाब होगा शुब अंक तीन शुब रंग के सरिया और पील उपाए गौशाला में सवा किलो जौदान में देने से पारिवारिक जीवन अच्छा होगा वृष्चिक राशी आपके सामने इन दिनों कुछ नई चीजे आएंगी तरक्की की मजबूत नीव पड़ेगी इन सब के बीच खुद को तरो ताजा करना और खुश रखना ना भूलें शुब अंक पांच शुब रंगहरा और फिरोजी उपाए नौ वर्ष तक की कन्याओं को भोजन सामगरी बाठने से पारिवारिक सुख बढ़ेगा धनुराशी आप बहुत अच्छे निर्णायक हैं और सब चीजों का आसानी से विशलेशड कर लेते हैं आज आपको अपनी इस विशेश्टा के लिए खूब तारीफ मिलेगी लोग अच्छी तरह काम करने के लिए आपकी ओर देखेंगे और आपसे सीखेंगे आपको किसी खतरनाग जगा पर यात्रा करने की जरूरत संबंती सूचना मिलेगी घबराई नहीं यह यात्रा छोटी सी होगी शुब अंक दो शुब रंग सिल्वर और सफेद उपाए गडेशी का कोई चित्र हमेशा अपने पास रखने से प्रेम संबंध मजबूत होंगे मकर राशी आपकी मन की आवाज अब सक्री है और हर काम में आपका बहुत अच्छा मार्ग दर्शन करेगी आप मज़े मज़े में भी आसानी से जोखिम उठा पाने की स्तिथी में हैं भाग आपके साथ है फिर भी आपको कोई भी कदम उठाने से पहले दो बार सोच लेना चाहिए आप भावनाओं की बाढ़ को अनभव करेंगे पुराने दोस्तों या परिचित के सामने आने से खुशी होगी शुब अंक दो शुबरंग सिल्वर और सफेद उपाए अच्छी लव लाइफ के लिए किसी भी गरीब व्यक्ति को चमडे का जूता दान करें कुम्भराशी अगर आप आज रसोई घर में बनने वाले खाने के बारे में सोच रहे हैं तो बिलकुल सही सोच रहे हैं आज आपको कोई विशेश पकवान खाने को मिल सकता है अपनी सेहत का ध्यान रखें और साफ सफाई बनाए रखें आपके मित्रिक को हुई कोई गलत फहेमी आज दूर हो सकती है अप रत्याशित स्त्रोत्रों से आए होने की भी संभावना है शुब अंक नौ शुब रंग लाल और मैरून उपाए दुरगाजी के मंदर में प्रसाज चठा कर गरीबों में बाटने से पारिवारिक जीवन अच्छा होगा मीन राशी आपके पिछले कुछ समय से अपने केरियर तथा नीजी जीवन संबंदी किये गए प्रयासों का फल मिलने का समय आ गया है ऐसा घटना क्रम बनेगा कि आपको कोई बड़ी सफलता हाथ लगेगी आपके प्रयासों और परिक्ष्रम को आपके सीनि अंक साथ शुबरंग क्रीम और सफेद उपाए तेलव शराब पीपल की जड़ में चड़ाने से आर्थिक स्तिथी बहतर होगी मित्रों इस वीडियो में दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिए जाद से जाद शेर कीजिए और कॉमेंट में अपना सुझाव अवश्य दीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद जै श्री राम